जी हां, ये वीडियो इसी साल गणेश चतुर्थी के दौरान का है, जब पीएम मोदी भारत के प्रधान न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ के आवास पहुंचे थे। उस समय उन्होंने गणपति पूजा साथ में की थी। इसको लेकर विपक्ष की पार्टियों ने तमाम सवाल खड़े किए थे और नैतिकता से लेकर के न जाने क्या क्या बातें कही थी। अब इस मामले को लेकर पहली बार सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने चुप्पी तोड़ी है। उन्होंने कहा है कि जब भी हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश और Supreme court के चीफ जस्टिस राज्यों और केंद्रों की सरकार के प्रमुख से मिलते हैं तो वो कभी भी किसी भी केस के बारे में कभी नहीं चर्चा करते। ये बैठकें अक्सर आपस में प्रशासनिक मामलों से जुड़ी हुई होती रहती हैं। इसका मतलब ये नहीं कि इसमें कोई डील हुई हो। दरअसल इस पूरे वीडियो आने के बाद तमाम तरह की चर्चाएं हुई थी। इस वीडियो को बाकायदा पीएम मोदी ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर डाला था और कहा था कि सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ के आवास पर गणेश पूजा में शामिल हुआ। भगवान श्री गणेश हम सभी को खुशी, समृद्धि, अद्भुत स्वास्थ्य प्रदान करें। आपको बता दें, सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ अब 10 नवंबर को सीजेआई पद से रिटायर हो रहे हैं। उन्होंने अब कहा है कि सरकार के प्रमुखों के साथ जजों की बैठकें अक्सर होती रहती हैं और यह आवश्यक भी है, क्योंकि राज्य सरकारें न्यायपालिका के लिए बजट पारित करती हैं। Supreme court के मुख्य न्यायाधीश आगे ये भी कहते हैं कि हम मिलते तो हैं, लेकिन इसका मतलब ये कतई नहीं कि किसी केस के बारे में कोई चर्चा हो रही हो, कोई डील तय हो रही हो। हम राज्य के मुख्यमंत्री के तौर पर संवाद करते रहते हैं, क्योंकि उन्हें न्यायपालिका के लिए बाकायदा बजट होना देना पड़ता है और ये बजट जजों के लिए नहीं। अगर हम नहीं मिलेंगे तो केवल पत्र पर निर्भर रहेंगे तो हमारा काम चलना मुश्किल है। सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने आगे भी कहा कि जब हम मिलते हैं तो मेरा विश्वास कीजिए, राजनीतिक व्यवस्था में बहुत परिपक्वता होती है। उन बैठकों में मेरे अनुभव में कभी भी कोई सीएम लंबित मामले के बारे में नहीं जानकारी लेते हैं, न कभी बोलते हैं। उन्होंने जोर देकर कहा कि न्यायपालिका पूरी तरह से स्वतंत्र है। उन्होंने बताया कि प्रशासनिक पक्ष पर न्यायपालिका और सरकार के कार्यों के बीच एक अंतर है। पिछले महीने विपक्ष ने प्रधानमंत्री मोदी के सीजेआई के आवास पर जाने को लेकर सवाल उठाए थे। विपक्ष ने चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ उनकी पत्नी के साथ पीएम मोदी की पूजा में शामिल होने को लेकर सवाल पूछे थे और कटघरे में भी खड़ा किया था। सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ के आवास पर पीएम मोदी के जाने को लेकर शिवसेना यूबीटी यानी उद्धव बाला साहब ठाकरे के नेता संजय राउत ने कहा था कि संवैधानिक अधिकारियों और राजनीतिक नेताओं के बीच इस तरह की बातचीत से न्यायपालिका में विश्वास कमजोर होगा। उन्होंने ये भी कहा कि प्रधानमंत्री ने सीजेआई के आवास का दौरा किया और उन्होंने साथ में आरती की। हमारी चिंता यह है कि जब संविधान के संरक्षक की तरह से राजनीतिक नेताओं से मुलाकात होने लगेगी तो इसमें संदेह पैदा होता है। महाराष्ट्र में हमारा मामला, जिसमें वर्तमान सरकार शामिल है, ये मुख्य न्यायाधीश के समक्ष सुना जा रहा है और प्रधानमंत्री इसका हिस्सा है। हमें इस बात की चिंता है कि क्या हमें न्याय मिलेगा। मुख्य न्यायाधीश को इस मामले में खुद को अलग करने पर विचार करना चाहिए। दरअसल सीजेआई DY Chandrachud ने अब कहा है कि वर्तमान Supreme court और वर्तमान सरकार के बीच में प्रशासनिक संबंध शीर्ष अदालत की ओर से किए गए न्यायिक कार्यों से अलग होते हैं। ये परंपरा है कि सीएम और मुख्य न्यायाधीश त्योहारों या शोक सभाओं के समय एक दूसरे से मिलते हैं, लेकिन निश्चित तौर पर यह समझना चाहिए कि इसका हमारे न्यायिक कार्यों में कोई असर नहीं पड़ता। हमें ये समझना चाहिए कि जनता की ओर से देखी जा रही बैठकों में कोई भी डील नहीं करेगा। डीवाई चंद्रचूड़ ने आगे ये भी कहा कि ये हमें स्वीकार करना चाहिए कि एक सतत संवाद जरूरी है, ना कि उस काम के संदर्भ में जो हम जस्टिस के रूप में करते हैं। ये बिल्कुल नहीं है, क्योंकि जज के रूप में हम जो काम करते हैं उसमें हम पूरी तरह से स्वतंत्र हैं, लेकिन कई मायनों में प्रशासनिक पक्ष पर न्यायपालिका और सरकार के बीच काम के लिए अंतर होता है। आपको बता दें कि इसी साल 10 नवंबर को रिटायर होने वाले हैं और उनकी जगह में जस्टिस संजीव खन्ना भारत के 51वें मुख्य न्यायाधीश बनेंगे और 11 नवंबर को वो शपथ लेंगे। इस खबर में फिलहाल इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ। नमस्कार।